नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है दूरदर्शन के कार्यक्रम इनसे मिलिए। दोस्तों, अपने और इंसानों के लिए तो हर कोई जी लेता है, पर जो बेसहारा और बेजुबान प्राणियों के लिए जीता है वही अपनी ज़िंदगी का असली मकसद पूरा कर पाता है। इसी कड़ी में आज हमारी चर्चा का विषय रहेगा बेजुबान प्राणियों की सेवा, और इसी खास विषय पे आज हमारे बहुत ही खास मेहमान प्रेरणा शर्मा जी, जो कि जिला शिमला से, जिला सोलन से संबंध रखती हैं और एक समाज सेविका हैं, बहुत लंबे समय से बेजुबान प्राणियों की सेवा करती आ रही हैं। प्रेरणा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे कार्यक्रम इनसे मिलिए।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेरणा शर्मा है और मैं हमारी आकांक्षा ट्रस्ट से हूँ।
जी प्रेरणा जी, जैसे हम सभी जानते हैं कि आपका एनजीओ भी है मेरी आकांक्षा हमारी आकांक्षा, तो मैं जानना चाहूँगा कि इस एनजीओ की शुरुआत किस तरह से हुई और आपके मन में कैसे ख्याल आया कि आखिर इन बेज़ुबान प्राणियों की सेवा करनी चाहिए, क्योंकि अक्सर हम अपने परिवार के लिए जी लेते हैं, अपने परिवार की सेवा कर लेते हैं, पर हमारे पास इन बेज़ुबान प्राणियों की सेवा करने के लिए समय नहीं निकाल पाते हैं।
जी, हमारी आकांक्षा ट्रस्ट।
तो आपकी शुरुआत किस तरह से हुई?
एक्चुअली साढ़े पाँच साल पहले मेरी यंग डॉटर की डेथ हो गई थी। वो ट्वेंटी फाइव इयर्स की थी। तो जब वो छोटी थी तो हमेशा उसके मन में ही रहता था कि मम्मा, हम जब मैं बड़ी हो जाऊंगी, जब मैं कुछ काम करने लगूंगी, जब मेरी अर्निंग होगी, तो उस टाइम में मैं आ, बेजुबानों के लिए घर बनाऊंगी।
जी।
तो उस टाइम मुझे बड़ा सुन के थोड़ा अजीब लगता था कि आ, कौन इनके लिए घर बनाता है, ये तो सड़कों पे रहते हैं। लेकिन जब वो साढ़े पाँच साल पहले इस दुनिया से चली गई, तो इकलौती डॉटर थी मेरी, तो उसके बाद फिर जो मेरा दर्द था, उस दर्द को कम करने के लिए मैं इन बेजुबान बच्चों के साथ
जी। जी। जी।
निकल पड़ी।
जी। जैसे आपने बताया कि आपकी बेटी के गुजरने के बाद आपको एक ख्याल आया कि कहीं ना कहीं मुझे इन बेज़ुबान प्राणियों की सेवा करनी चाहिए। अगर हम बात करें वर्तमान समय में, इन बेजुबान प्राणियों को क्या-क्या तकलीफ़ें देखने के लिए मिलती हैं, चाहे वो लासा आवारा कुत्ते हों या गाय हों, जिन्हें लोग अपने मतलब पूरा करने के बाद छोड़ देते हैं, तो क्या-क्या जो समस्या हैं इन जानवरों को देखने के लिए मिलती हैं?
एक्चुअली क्या होता है कि आ, सारे लोग जो होते हैं वो डॉग लवर नहीं होते हैं।
जी जी।
आ, ये बेचारे बेसहारा होते हैं, हम इन्हें लावारिस कह सकते हैं।
जी।
तो क्या होता है कि आ, आपने देखा ही होगा कहीं भी आ, कोई डॉगी किसी के घर के आसपास भी आ जाता तो कई लोगों की धारणा इतनी ख़राब होती है कि उन्हें इतनी नफ़रत है इनसे कि मतलब वो भगा देते हैं।
जी जी। जी जी।
भगा देंगे कि आप इन्हें भगाने के बजाय आप इन्हें थोड़ा सा खाना दे दो। इन्हें भी भूख लगती है, इन्हें भी प्यास लगती है, इन्हें भी हमारी तरह दर्द होता है, बट हम इंसान हैं, हमें अगर दर्द होगा तो हम बोल सकते हैं कि हमें दवाई चाहिए, हमें सर दर्द है, हमें बदन दर्द है। बट ये बेचारे बेसहारा बच्चे, ये बेजुबान है, तभी तो कहा गया है कि बेजुबान है, ये किसी को अपना दर्द बता ही नहीं सकते।
जी।
तो ये हम लोगों को ही समझना होता है कि आ, ये जो बेचारे बेसहारा बच्चे हैं, बेजुबान है, इन्हें इस टाइम में क्या तकलीफ़ है, ये खाना मांग रहे हैं, ये किसी दर्द से गुजर रहे हैं, इन्हें प्यास लगी है।
जी जी।
तो बस यही है, हमें इन्हें समझना होता है।
जी। प्रेरणा, जैसे हम सब भी जानते हैं कि पूरे भी भारतवर्ष में लगभग गर्मियों का समय आ गया है और गर्मियों के समय में जो बेचारे बेसहारा पशु हैं उन्हें बहुत सी समस्या देखने के लिए मिलती हैं और किस किस तरह की जो समस्या है इन पशुओं को देखने के लिए मिलती हैं, और हम एक आम इंसान अगर अपने स्तर पर इनकी सेवा या मदद करना चाहें तो हम किस तरह से इनकी मदद कर सकते हैं?
मैं तो यही कहना चाहूँगी कि गर्मियों का मौसम होता है, वो इंसानों के लिए भी आप देखिए ना कि हमें भी कितनी गर्मी लगती है, हम सफ़र नहीं कर सकते, हम थक जाते हैं, हम धूप में नहीं चल सकते। तो सेम चीज़ें इनके साथ भी होती है। इन्हें भी गर्मी लगती है, इन्हें भी पानी चाहिए, इन्हें भी खाना चाहिए, इन्हें भी छाँव चाहिए, है ना। आपने देखा होगा बड़े बड़े घरों में तो लोगों ने पाले होते हैं, पेट पाले होते हैं, तो आपने देखा होगा कि वो तो एसी पंखे के नीचे रह रहे, लेकिन जो सड़कों पे रह रहे उनके प्रति हमारा यही फ़र्ज़ बनता है कि हम उनके लिए थोड़ा सा बाहर खाना रख ले, कोई छोटा बर्तन रख ले, उसके अंदर हम खाना डाल दें उनको। आस पास में दस पंद्रह घर है, कोई मोहल्ला है, तो कोई एक साइड देख के किसी साइड पे खाने का बर्तन, एक पानी का बर्तन अगर हम रख दें तो इस तरह से इनकी बहुत मदद हो सकती है।
जी।
तो इस तरह से इन्हें प्यास लगेगी, ये कहीं भटकेंगे नहीं, पानी मिलेगा इन्हें अच्छा पीने को। अगर ये कहीं इधर उधर नाली में गंदी में पानी पी लेंगे तो ये बीमार पड़ जाएंगे। और सारे लोग तो डॉग लवर है नहीं जो इनको बेचारों को इस तरह से इनकी केयर कर लेंगे कि इन्हें कोई हॉस्पिटल ले जाएगा। वो तो बहुत कम लोग होते हैं जो इनकी सेवा कर सकते हैं या करते हैं।
तो कहीं ना कहीं ज़्यादा इनकी ज़्यादा इन जानवरों को ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है। अगर हम थोड़ा सा पानी या थोड़ा सा खाने के लिए दे दें तो कहीं ना कहीं इनकी अपनी जो ज़रूरतें पूरी हो जाती हैं। तो ये हमसे ज़्यादा उम्मीदें नहीं रखते हैं। अगर हम थोड़ी सी भी अगर इनकी मदद करें तो कहीं ना कहीं ये अपने जीवन को एक अच्छे स्तर पर जी सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे आपने पहले बताया कि आपका एन जी ओ है हमारी आकांक्षा, तो वो वर्तमान में किस तरह से कार्य करता है और अभी किस कहाँ किस क्षेत्र में कार्य कर रहा है?
अभी तो देखिए हम लोग पिछले साढ़े पाँच सालों से आ, पहले तो सड़कों पे हम लोग फीड कराते थे, खाना खिलाते थे। आपको पता ही है आए दिन कुछ लोगों के साथ बहस बसाई भी हो जाती थी कि नहीं जी खाना नहीं देना, यहाँ नहीं देना, वहाँ नहीं देना। तो मैं लोगों को भी यही कहना चाहूँगी कि आप किसी के घर के आगे खाना मत दो, आप किसी कोने पे खाना दो, उन्हें खाना खिलाओ, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी जी।
तो आपको पता ही है कि सब लोगों को ये चीज़ें पसंद नहीं होती। तो हम लोग मतलब इसी तरह से करें कि साइड में इनको खाना दे, थोड़ा थोड़ा खाना दे दे और बस इस तरह से इनकी केयर कर ले।
जी।
बाकी आगे के लिए हम लोगों का यही रहेगा कि जब भी हमें प्रशासन की तरफ से कोई मदद मिलेगी तो हम इनके लिए घर बनाएंगे।
जी।
आने वाले टाइम में जो भी पशु बेचारे बेसहारा पशु सड़कों पे है तो हम उनकी भी मदद करेंगे, क्योंकि अभी हम लोग भी बहुत लाचार हैं।
जी जी।
हम भी लोगों से आ, मतलब डोनेशन इकट्ठा करते हैं, लोगों के पास जाते हैं, कुछ सोशल मीडिया के ज़रिए, कुछ लोग हमारे छोटे छोटे डोनर हैं जो भी वो हमें अमाउंट देते हैं।
जी जी। जी।
अभी हम लोग भी रेंट वाली जगह पे रहते हैं जहाँ पे हम ट्वेंटी थाउजेंड रेंट पे करते हैं।
जी जी।
तो आने वाले टाइम में जब प्रशासन हमारी मदद करेगा तो हम ज़्यादा से ज़्यादा पशुओं की भी मदद करेंगे।
तो हम उम्मीद करेंगे कि आने वाले समय में प्रशासन और हमारे जितना भी समाज है वो आपकी एनजीओ की मदद कर सके, ताकि इन जो बेसहारा, जो बेजुबान प्राणी हैं, एक उन्हें एक अच्छा और एक प्यारा सा जीवन जीने के लिए मिल सके।
हम्म। जी।
प्रेरणा जी, जैसे हम सभी जानते हैं कि आप रंगमंच से भी जुड़ी हुई हैं, आपने कई फिल्मों में, कई टीवी सीरियल्स में भी काम किया है।
जी।
तो मैं उस जर्नी के बारे में भी जानना चाहूँगा कि आपकी थिएटर की शुरुआत किस तरह से हुई और कौन-कौन सी फिल्म में आपने काम किया है?
जी। मैं एक्चुअली पहले मेरा अपना एक बिज़नेस था, एक शॉप, मैं गिफ्ट शॉप चलाती थी।
जी। हम्म।
तो मैं देखती थी अक्सर बच्चे जाते थे कि अब हम लोग थिएटर क्लास ज्वाइन कर रहे हैं। तो मेरी डॉटर होती थी तो वो कहती थी मम्मा आप थिएटर करो, आप थिएटर करो, ये सब में आप मतलब बिज़ी रहते हो तो आप इसके साथ साथ थोड़ा टाइम निकालो, अपने लिए भी टाइम निकालो, कुछ और सीखो। तो मैं भी शुरू शुरू में बच्चों को देख के एक बार थिएटर क्लास चली गई, देखती हूँ थिएटर क्या चीज़ होती है, क्योंकि मैं बिल्कुल अनजान थी इन सब चीज़ों से।
जी।
मुझे पता नहीं था थिएटर क्या होता है, क्या एक्टिंग क्या चीज़ है, कैसे करते हैं। मुझे तो पता था कि फिल्मों में ही शायद एक्टिंग होती है, वही एक्टर होते हैं, हम जैसे लोग नहीं कर सकते।
जी। जी जी।
तो मैं फर्स्ट टाइम गई थी थिएटर क्लास, तो कई लोगों ने मेरा मजाक उड़ाया कि अरे ये शॉप चलाने वाली ये कहाँ पे थिएटर करेगी, इसके लिए तो टाइम की ज़रूरत है।
जी जी।
और बिल्कुल सच भी है कि हमें जो चीज़ सीखनी है उसके लिए हमें टाइम देना पड़ता है, है ना, दिल से भी तैयार होना पड़ता है कि हाँ मुझे करना है ये।
बिल्कुल।
तो मेरे मन में भी ऐसी धारणा थी कि मुझे करना है। तो मैं फ़र्स्ट टाइम गई तो मैंने देखा काफ़ी बच्चे एक्टिव थे और बड़े अच्छे अच्छे बच्चे वहाँ पे आए हुए थे, यंग बच्चे।
जी।
तो मुझे लगा भी कि यार मैं अब फोर्टी प्लस हो के अब मैं थिएटर करूँगी, कैसे बोलूँगी, कैसे करूँगी। लेकिन हमारे टीचर थे जो, उन्होंने कहा प्रेरणा जी आप कर सकते हो, आप रेगुलर क्लासेस में आओ, कोशिश करो, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती।
जी जी, बिल्कुल सही।
<laughs> तो उन्होंने बोला मुझे कुछ डायलॉग बोल के दिखाओ। और मुझे समझ ही नहीं आ रही थी मैं क्या बोलूँ क्या बोलूँ। तो उन्होंने कहा क्या आता है आपको?
मैंने कहा मुझे तो गृहस्थी चलानी आती है, मुझे शॉप चलानी आती है, कि उसके अलावा क्या कर सकते हो। मैंने कहा उसके अलावा मुझे एक्सरसाइज आती है। तो कहते करके दिखाओ।
जी।
तो मैं फटाफट से खड़ी हो गई, तो सर को, सर ने देखा कि जो उसे आता है वो फटाक से उसने कर लिया। तो उन्होंने कहा यही कॉन्फिडेंस की ज़रूरत होती है, ये बहुत अच्छी बात है कि आपके अंदर एज कोई मैटर नहीं करती आप किस एज में क्या कर रहे हो।
जी। जी। जी जी।
तो उन्होंने यही कहा कि बिल्कुल आप कल से क्लास आओ, ये बहुत अच्छी बात है, इतना कॉन्फिडेंस है, आपने एक्सरसाइज करके दिखाई बच्चों को और ये भी सीखे इस चीज़ को, तो आप रेगुलर आओ।
जी।
तो मैं नेक्स्ट डे से जाना शुरू हो गई।
तो कहीं ना कहीं रंगमंच में सबसे पहली जो आवश्यकता रहती है कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना पड़ता है। तो कहीं ना कहीं वो आप में इनबिल्ट भी था, तही तभी इस वक्त आप एक अच्छा एक एनजीओ भी चला रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल ज़रूरी है। हाँ जी। जी।
प्रेरणा जी, आपने हमें बताया था कि आप कई फिल्मों में और टीवी सीरियल्स में भी काम कर चुकी हैं, तो उस जर्नी के बारे में बताइए कि कैसे आपको मौका मिला कि आपको टीवी सीरियल्स में एक डीडी इंडिया, डीडी वन के आपने टीवी सीरियल्स में, साथ ही एक सावधान इंडिया के टीवी सीरियल में भी काम किया, तो उसके बारे में अगर आप हमारे दर्शकों को बताएं।
जी। जी। जी, मैं एक्चुअली कई बार क्या होता था, कोई मैसेज आ जाते थे कि चंडीगढ़ ऑडिशन है, शिमला है, तो हम लोग अक्सर जब मैंने थिएटर करना शुरू किया तो हम लोग गेटी थिएटर में हमने पहले प्ले किए, तो उसके बाद शिमला के जो आर्टिस्ट थे हम लोग उनके साथ भी जुड़े हुए थे।
जी।
तो यहाँ ऑडिशन होता था तो हम खुशी-खुशी आते थे कि यार हमें भी ऑडिशन देना है।
जी।
तो बस वो थोड़ी समझ भी नहीं होती थी उस टाइम में। तो क्या हुआ, ऑडिशन देते रहे हम शिमला में, कभी ऐसा नहीं हुआ कि मुझे कोई चांस मिला। तो एक बार चंडीगढ़ में जो लोग हमें जानते वहाँ के कोऑर्डिनेटर थे, उनका मैसेज आया कि प्रेरणा जी यहाँ सावधान इंडिया के ऑडिशन चल रहे हैं, तो आप अपना ऑडिशन बना के भेजो।
जी।
तो मैंने उन्हें अपना ऑडिशन बना के भेज दिया। तो उन्होंने कहा कि यहाँ ऑडिशन है, आप पहुँचो मेरे ऑफिस। तो मैं गई वहाँ, सोलन के और भी बच्चे गए हुए थे, तो मैं भी वहाँ पे गई। तो मैंने सोचा यार इतने अच्छे अच्छे बच्चों के बीच में मेरा पॉसिबल नहीं है, मैं कहाँ क्या करूँगी, मैं मुझे कुछ आएगा नहीं इस तरह से।
जी जी।
तो उन्होंने मुझे कुछ लाइनें दी, उन्होंने कहा आपका मदर करेक्टर है, तो कुछ लाइनें दी, मैंने अच्छे से बोल के बता दी उन्हें।
जी।
तो उन्होंने कहा ये मदर करेक्टर है, ये इमोशनल करेक्टर है, ये है वो है। तो मैंने अपना जो मुझे आता था मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया और उन्हें, उन्होंने ऑडिशन रखा, उन्होंने कहा वेरी गुड, क्लैपिंग की मेरे लिए।
जी।
तो मैंने कहा या तो ये हंस रहे हैं मुझ पे, या ये सच्ची को मैंने अच्छा किया।
जी।
तो उन्होंने कहा प्रेरणा जी बहुत अच्छा किया आपने, हम आपको बता देंगे कॉल करके। मैं आराम से सोलन आ गई। सोलन आई तो मुझे दो दिन बाद कॉल आई कि आपका शूट चंडीगढ़ में इस जगह पे है।
जी।
और ये तो बहुत ही अच्छी बात थी मेरे लिए कि साथ साथ पैसे भी मिल रहे हैं मुझे और मेरी लाइफ की इस तरह से शुरुआत होगी।
जी जी। जी।
पहले मैं छोटे मोटे सॉन्ग वगैरह हिमाचली मैंने किए काफ़ी, तो वहाँ भी कोई मदर करेक्टर होते थे कि मैम आपको करना है, ये मदर का है, तो मैं खुशी खुशी चली जाती थी। बट टीवी पे आने का मुझे फर्स्ट टाइम इस तरह से सावधान इंडिया में मौका मिला।
जी, जैसे आपने बताया कि आप रंगमंच से जुड़े हुए हैं, मुझे लगता है जो भी कोई रंगमंच से जुड़ता है उनकी ज़िंदगी में अक्सर एक पॉजिटिव चेंज लेकर आता है और एक आपकी ज़िंदगी में कॉन्फिडेंस लेकर आता है।
जी।
तो रंगमंच ने आपकी ज़िंदगी में क्या बदलाव लेके आया और क्या-क्या फ़ायदे आपको रंगमंच से जुड़ने के बाद क्या-क्या आपकी ज़िंदगी में आए?
जी देखिए, मैं यही कहना चाहूँगी, पहले तो हमें खुद पे भरोसा होना चाहिए।
जी।
कई लोगों को मैंने देखा है कि अक्सर बहाने होते हैं लोगों के पास कि हाय मुझे करना था पर मैं कर नहीं सकता, मेरी ये प्रॉब्लम है।
जी।
आपको अपनी सारी प्रॉब्लम्स को एक साइड पे छोड़ना पड़ता है और दिल में ये पक्का इरादा करना पड़ता है कि मुझे ये काम करना है, उसके लिए आपको टाइम निकालना है।
जी।
तो मैं भी इसी तरह से कि मुझे इस जगह पे जाना है तो मैं चार बजे घर पे उठ जाती थी, अपने घर के रूटीन वर्क सारे करके उसके बाद मैं निकल पड़ती थी कि मुझे क्लास भी करनी है, मुझे शॉप भी देखनी है, मुझे और काम भी करने हैं। शाम को चार से सात बजे तक मैं अपनी थिएटर क्लास करती थी और थिएटर ने मुझ में कॉन्फिडेंस पूरा था, पर मुझे उससे मतलब ये बहुत अच्छी चीज़ सीखने को मिली, कुछ बोलना अच्छे से आया, कुछ चलना अच्छे से आया, है ना, आगे से आगे पहचान बनी।
जी। जी, जी।
और थिएटर से मैं Savdhaan India, D D one, D D national, इस तरह के मुझे मौके मिले और उसके लिए मैंने खुद को तैयार किया कि नहीं मुझे करना है।
जी।
आपके अंदर आत्मविश्वास होना बहुत ज़रूरी है, खुद पे भरोसा होना बहुत ज़रूरी है और ये भरोसा आपको बहुत आगे तक ले जाता है।
जी, जी। जी, जी।
तो इसी तरह करते करते जेपी दत्ता जी की फिल्म आई, तो वो सारी लद्दाख में शूट हुआ था, तो इसका जो आधा शूट था वो चंडीगढ़ होना था।
जी, जी।
तो ऑडिशन आया हमारे पास भी कि मदर करेक्टर है जी, आप ऑडिशन भेजो प्रेरणा जी। तो मैंने ऑडिशन भेजा, मैंने कहा जेपी दत्ता जी इतने बड़े इंसान, उनकी फिल्म में मेरे जैसे आर्टिस्ट मुझे नहीं लगता कभी हो पाएगा।
जी, जी।
तो मैं चंडीगढ़ गई, चंडीगढ़ गई मैंने वहाँ फिर से ऑडिशन दिया, तो उन्होंने कहा कि आपकी लुक मैच नहीं करती, आ, हमें देहाती लुक चाहिए। तो मैंने कहा सर मैं कर लूँगी देहाती लुक। तो उन्होंने कहा नहीं सूट नहीं कर रही आप पे। मैंने कहा सर ये तो मेकअप से आप मुझे देहाती भी बना सकते हो और मुझे करना है ये, मुझे देहाती बनने में कोई परेशानी नहीं है, एक आर्टिस्ट है उसे जैसा करेक्टर मिलता है उसे करना चाहिए।
जी, जी। जी, जी। जी। जी।
तो उन्होंने मेरा कॉन्फिडेंस भी देखा, दूसरा उन्हें अच्छा लगा कि उसे इसके अंदर ईगो प्रॉब्लम नहीं है, उस तरह की एक्टर नहीं है कि नहीं मैं ये नहीं कर सकती मैं नहीं करूँगी।
जी, जी।
बस मैंने ऑडिशन दिया तो नेक्स्ट डे ही फ़िल्म का शूट था। ऑडिशन देके मैं सोलन पहुँची तो रात के साढ़े बारह बजे मुझे कॉल आया कि प्रेरणा जी आपका करेक्टर ओके है, आप डन हो। मैंने कहा यार मैं, मैंने कहा नहीं नहीं आप मज़ाक कर रहे हो मेरे साथ।
जी।
कहते नहीं मज़ाक नहीं है, ये सच में आपको लीड करेक्टर मिला है फ़िल्म जेपी दत्ता जी की पलटन में, और उसमें आप मदर हो, जो भी उसमें प्रमुख हमारा किरदार था।
जी जी। जी जी किरदार जी।
तो मैं तो खुशी के मारे पागल कि अच्छा जी मेरे लिए सच में? कहते हाँ, पर सात बजे आपको चंडीगढ़ पहुंचना है।
जी।
तो मैं रात भर सोई नहीं। उन्होंने कहा दो चार देहाती ड्रेस भी लेके आना। तो मैंने बैग पैक किया और मैं सुबह सात बजे चंडीगढ़ पहुंच गई।
जी
मैं अपने घर से पैदल चल के बाईपास पहुंची, बाईपास से मुझे टैक्सी मिल गई। टैक्सी मिली तो मैं सीधी सात बजे वहाँ पहुंच गई और मुझे देख के पूरी टीम इतनी खुश हुई।
जी।
उन्होंने कहा जिन्होंने काम करना होता है ना, देखो ये लेडी शिमला से पहुंच के यहाँ पहुंच गई और तुम लोग अभी तक उठे नहीं हो।
जी जी। जी। जी।
<laughs> तो मैं यही कहना चाहूँगी कि आपको खुद पे भरोसा रख के और बहुत सारी चीज़ों को इग्नोर करना पड़ता है और निकलना पड़ता है।
तो कहीं ना कहीं बहुत ही प्यारी और अनएक्सपेक्टेड सी जर्नी आपकी रही है थिएटर से रिलेटेड।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
अब हम वापस आना चाहेंगे बेजुबान बेजुबान प्राणियों के ऊपर।
जी।
अक्सर हम देखते हैं जो हमारे भारत देश में जो बेजुबान प्राणी हैं उन्हें जब भी वो रोड पे चलते हैं तो कोई भी गाड़ी है उन्हें ठोकर मार के चली जाती है और उन्हें बहुत ज़्यादा इंजरीज देखने के लिए मिलती हैं।
जी।
तो इस परिस्थिति में हम आम इंसान अपने स्तर पर किस तरह से मदद कर सकते हैं? क्या हमें कांटेक्ट करना है? अगर हमें उन्हें मेडिकल फैसिलिटीज़ देने देनी है तो किस तरह से हम कहाँ कांटेक्ट करें, तो किस तरह से हम उनकी मदद कर सकते हैं?
देखिए मैं तो हर इंसान को यही कहना चाहूँगी कि वो आराम से गाड़ी चलाए।
जी।
आप ऑफिस जा रहे हो, आप किसी भी काम पे जा रहे हो, थोड़ा पहले निकल लीजिए, ठीक है।
जी।
अब आप ये देखिए कि एक बेचारी मदर रोड पे जा रही है, इधर से गाड़ी आती है, उसे टक्कर मारती है, रोड पे फेंक के चली जाती है।
जी जी। जी।
आप देखिए कहीं ना कहीं उसके छोटे छोटे बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं कि हमारी मम्मा खाना लेने जा रही है।
जी जी।
अब आप बताओ कि अगर किसी गाड़ी ने उसे टक्कर मार दी, वो पूरी तरह से कुचल डाला, कई बार तो क्या होता है कि बचते ही नहीं है, लेकिन कई बार अगर बच भी गए तो वो बहुत कम लोग होते हैं।
जी।
लोग देखते हैं कोई ऑफिस वाला है, कोई बिजनेस वाला है, भाग रही है दुनिया, तो मतलब वो बहुत कम लोग होंगे जो उसे उठाएंगे और हॉस्पिटल तक ले जाएंगे, और पता नहीं उसके बच्चे किस जगह है, और वो बच्चे अपनी माँ से भी छुड़ जाएंगे।
जी जी।
मैं यही कहना चाहूँगी कि कृपया ड्राइव अच्छे से करे, किसी बेजुबान को इस तरह से ना एक्सीडेंट करे, गाड़ी से ना टक्कर मारे कि कहीं बेचारा वो बच्चा अपनी माँ अपने बच्चों से बिछड़ जाए, है ना।
जी जी। जी जी।
तो इनके बच्चे भी हमारे बच्चों की तरह ही होते हैं, उन्हें भी इन, इसी तरह की तकलीफ़ें होती है, वो बच्चे भी इसी तरह अपनी माँ का इंतज़ार कर रहे होते हैं।
जी।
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 प्रेरणा जी, अक्सर हमारे समाज या सोसाइटी से बड़ी शिकायत आती है कि इनकी जो जनसंख्या है ख़ासतौर पर आवारा कुत्तों की बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, तो इस समस्या से बचने के लिए क्या-क्या कार्य करने चाहिए ताकि इन बेजुबान प्राणियों को प्रताड़ना ना की जाए, इन्हें भी कोई लोग समाज छेड़े ना, डांटे ना, फटकारे ना, तो उससे बचने के लिए क्या-क्या कार्य करने चाहिए?
हम्म। देखिए, अगर इनकी जनसंख्या बढ़ती है तो वो तो प्रशासन का काम है।
जी।
प्रशासन को टाइम टाइम पे कैंप लगाने चाहिए जहां इनकी नसबंदी हो, है ना, तो इनकी प्रॉपर केयर हो ताकि नसबंदी के बाद इन्हें कोई इन्फेक्शन ना हो।
जी। जी।
अब ये बेचारे सड़कों पे रहने वाले बच्चे हैं, तो आठ दिन का टाइम ऐसा रहता है कि जिस टाइम इनकी नसबंदी हुई आठ दिन इन्हें रेस्ट मिले, एक वीक का इनको रेस्ट मिले ताकि इन्हें प्रॉपर मेडिसिन मिले, इन्हें अच्छी डाइट मिले उन दिनों में, है ना।
जी, जी। जी।
और ये जो लोगों से डरते हैं, जो इनसे मतलब लोग कहते हैं कि हम इनसे डरते हैं, तो ये लोग ही नहीं डरते, ये बेचारे बेजुबान भी हम इंसानों से डरते हैं।
जी, जी। जी, जी।
इन्हें भी डर होता है कि हमें मार देंगे, पत्थर मार देगा, कोई डंडा मार देगा, है ना, कोई भगा देगा, तो ये भी इसी तरह डर रहे होते हैं।
बिल्कुल। जी, जी। जी।
तो मैं ये कहती हूँ कि अगर जिस टाइम में इनकी नसबंदी हो उस टाइम में ये इंसानों के इतने करीब रहे कि इन्हें प्रॉपर खाना मिले, इन्हें प्रॉपर मेडिसिन मिले, इनका प्रॉपर ट्रीटमेंट हो, उससे क्या होगा कि इनके बीच में, इनके दिल में जो भय है वो ख़त्म हो जाएगा।
जी। जी, जी।
और प्रशासन को चाहिए कि टाइम टाइम पे इनके कैंप लगाएं और ऐसी संस्थाएं जो बेजुबानों के लिए काम कर रही है उनकी मदद ले प्रॉपर, उनकी मदद लेके इस तरह के कैंप टाइम टाइम पे लगाएं।
जी। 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 जैसे आपने अभी जिक्र किया खानों का, तो अक्सर हम देखते हैं लोग अपने घर का जो बासी खाना है, जो उनके खाने लायक नहीं बचता है, उसे बाहर छोड़ देते हैं ताकि वो जो आवारा है, जो लावारिस पशु हो, वो उसे खा सके।
हम्म। हम्म।
तो अगर किसी को मदद ही करनी है आवारा लावारिस पशुओं की, तो किस तरह का खाना उन्हें देना चाहिए ताकि वो उस खाने से ठीक होने के बजाय और बीमार ना हो जाए?
देखिए, जो खाना हमारे खाने लायक नहीं है, मैं तो ये कहती हूँ कि वो तो पहले तो देना ही नहीं चाहिए।
जी, जी।
आप एक खड्डा खोद के उसमें डाल दीजिए। जो बासी खाना है जिसमें स्मेल आ चुकी है, वो आपके खाने लायक तो रहा नहीं, तो फिर आप ऐसा अन्न कैसे दान कर सकते हो?
जी।
आप ऐसा खाना कैसे दे सकते हो किसी और को, है ना।
जी, जी।
आपने देखा होगा कि पहले के ज़माने में हमारी दादी माँ, हमारी नानी माँ, हमारी माता जी सभी देखो गाय के लिए खाना निकालते थे, डॉगी के लिए खाना निकालते थे, कौए के लिए खाना निकालते थे।
जी।
तो आप जो कर रहे हो तो आप करो ही मत। मैं तो ये कहती हूँ कि आप बासी खाना डालो ही मत।
जी, जी। जी, जी।
अगर आपको खाना डालना है तो आप थोड़ा सा खाना उनके लिए रख दो, थोड़ा सा पानी रख दो, जिससे वो बेचारे बीमार ना हो।
जी।
ठीक है, बासी खाना खाने से हम बीमार हो रहे तो वो भी हो रहे।
जी।
कई बार होता है कि नहीं बीमार हुए, लेकिन बहुत बार होता है कि बीमार हो जाते हैं, फिर उनका कोई ट्रीटमेंट तो करवाता नहीं है और वो तड़प तड़प के मर जाते हैं।
जी। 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 जी।
प्रेरणा जी, हमारे पास थोड़ा समय कम है, अगर आप इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारे दर्शकों को संदेश देना चाहें कि आखिर किस तरह से बेज़ुबान प्राणियों की सेवा की जा सकती है और ख़ास तौर पे अगर आपके एनजीओ से किसी व्यक्ति को जुड़ना हो, चाहे वो फाइनेंशियली हो या फिजिकली हेल्प करना चाहो, तो किस तरह से वो आपके एनजीओ की मदद कर सकता है?
देखिए, हमारी जो एनजीओ है, हमारा जो ट्रस्ट है, उसका नाम मैं सभी को बताना चाहूँगी, हमारी आकांक्षा ट्रस्ट।
जी। जी।
तो आ, मैं लोगों से यही अपील करती हूँ कि प्लीज़ आप हमारे ट्रस्ट की मदद करें ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा बेजुबानों की मदद कर सकें।
जी। जी।
और दूसरी बात है, कोई भी इंसान हमारे एनजीओ से जुड़ना चाहता है तो उसे पहले दिल से जुड़ना पड़ेगा।
जी जी।
ये एक फॉर्मेलिटी बिल्कुल नहीं है कि हम आए दो दिन हम देख के गए कि क्या होता है। इसके लिए आपको दिल से जुड़ना पड़ेगा।
जी।
हमारे पास अभी भी बॉयज़ काम करते हैं, आप देखिए कि वो लोग अपना सुबह से लगते हैं, खाना बनाते हैं, हमारे जहाँ आश्रय स्थल है बच्चों के वहाँ कपड़े धुलते हैं, उनके ब्लैंकेट धुलते हैं, वहाँ की सफाइयाँ होती है, ठीक है।
जी।
तो प्रॉपर तरीके से काम करना पड़ता है। तो जो भी आना चाहता है उनका स्वागत है, लेकिन उनके दिल में ये भावना होनी चाहिए कि उन्हें बेजुबानों की सेवा करनी है।
जी। जी।
हाँ जी।
तो कहीं ना कहीं हम उम्मीद करेंगे कि आने वाले समय में बहुत सारे लोग आपके एनजीओ से जुड़े और आपके जैसे एनजीओ हमारे पूरे भारत देश में और भी खुले। तो प्रेरणा जी, आज की इस कड़ी में आपका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा। आपने अपना कीमती समय दिया और हमें बताया कि आखिर किस तरह से इन बेज़ुबान प्राणियों की सेवा की जा सकती है।
जी।
तो दर्शकों, वक्त हो चुका है विदा लेने का। फिर मुलाकात होगी एक नए मेहमान के साथ एक नए विषय को लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।